हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes। दोस्तों, daily newspaper discussion through MCQ के अंदर जैसा कि आपको पता है, हम हर रोज इंपॉर्टेंट टॉपिक उठाते हैं और उसके ऊपर एमसीक्यू डिस्कस करते हैं और टॉपिक को भी डिस्कस करते हैं। कुछ स्टूडेंट चाहते हैं कि भाई हमें पहले एमसीक्यू दिखे, हम ट्राई करना चाहते हैं कि हमें आता है नहीं आता, वो भी आपको दिखेगा। उसके बाद टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे और उसके बाद फिर एमसीक्यू दिखेगा, वो स्टूडेंट के लिए जो टॉपिक के बाद उसको करना चाहते हैं। ठीक है जी, तो ये टॉपिक है दोस्तों जो आज हम करेंगे। अब यहाँ पे पहले क्वेश्चन है उन लोगों के लिए जो पहले करना चाहते हैं, आप वीडियो स्टॉप करके यहाँ पे इसको ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे बात करते हैं huge tax evasion done by multinational group. ये अभी आईटी डिपार्टमेंट ने रिसेंटली बोला है। देखो टैक्स इवेजन की बात हो रही है, जहाँ पे मान लीजिए आपने एक अमाउंट है, है ना, हंड्रेड रुपीज़ है, आपने हंड्रेड रुपीज़ शो किए तो आपको एक अमाउंट लेटर से ट्वेंटी रुपीज़ टैक्स पड़ रहा है उस पर ऊपर, आइडिया सिर्फ एग्जाम्पल। तो आप यहाँ पे क्या करते हो, आप फिफ्टी रुपीज़ शो करते हो ताकि आपको टैक्स जो है कम पड़े, है ना। तो कुछ ना कुछ आप जो इलीगल इसके अंदर लेके आते हो कोई ना कोई तरीका जिससे हम इसका टैक्स कम कर सकें। तो यहाँ पे खैर इसके बारे में अगर मैं बात करूँ कॉन्टेक्स्ट के बारे में, ये तो ये बोला गया कि बहुत सी टेलीकॉम ग्रुप जो प्रोडक्ट हम खरीदते हैं उसके अंदर जो अमाउंट है उसके अंदर कुछ हेरफेर हुई है, ठीक है। हालांकि ये डिटेल में निकालेंगे तो उसके बाद पता चलेगा। तो यहाँ पे कहने का मकसद यही है कि टैक्स इवेजन बहुत सी कंपनी करती है, ठीक है। हमें खैर ये जानना है कि टैक्स इवेजन क्या है, टैक्स अवॉइडेंस क्या है एंड टैक्स टेररिज्म क्या है प्री के कंटेक्स्ट के अंदर। तो यहाँ पे सीधा आपको क्वेश्चन पे लेके चलते हैं क्योंकि ये सिंपल क्वेश्चन है। Tax avoidance is a way of reducing the taxes through a medium provided by government, ठीक है। सेकंड है tax evasion is a crime in which an individual or business entity intentionally underpays or hide their certain amount of income in order to save more amount of tax. Tax terrorism essentially means undue exercise of power by tax authorities to levy taxes using legal or extra legal means. One only, one and two, two and three, all of you. Simple question है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो यहाँ पे आंसर देखते हैं, सभी स्टेटमेंट करेक्ट है। देखो टैक्स अवॉइडेंस क्या है, जो गवर्नमेंट मीन प्रोवाइड करती है। आप आ, सोचते हो जैसे कोई जॉब कर रहा है कि भाई टैक्स इतना ना पड़े, कुछ ना कुछ यहाँ पे सेविंग दिखा दी, ये वो सारा दिखा दिया, वहाँ पे टैक्स अवॉइडेंस हो जाती है, है ना। इसके अलावा टैक्स इवेजन जो है, है ना, यहाँ पे तो ये तो क्राइम है क्योंकि इलीगल आप मेथड यूज़ करते हो, आप ये अमाउंट ज़्यादा पे किया है, कम शो की ताकि कम टैक्स पड़े, है ना, तो वो टैक्स इवेजन रहता है। इसके अलावा टैक्स टेररिज्म, जब गवर्नमेंट एक्सेस पावर यूज़ करे, है ना, भाई आईटी डिपार्टमेंट लगा हुआ है, ठीक है, रेड पड़ रही है, रेड पे रेड पड़ रही है, तो वहाँ पे जो जो एक्सेस मेजर जो गवर्नमेंट यूज़ करती है उसको बोलते हैं टैक्स टेररिज्म। टैक्स टेररिज्म भी किसी भी कंट्री के अंदर जो है एक अनहेल्दी प्रैक्टिस है, ठीक है जी। तो ये आपको तीनों स्टेटमेंट आनी चाहिए। अब यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन उनके लिए जो पहले सॉल्व करना चाहते हैं, बाकी यहाँ पे बात करते हैं। डाउन टू अर्थ के अंदर लिखा है better late than never, expert on Tamil Nadu decision to go ahead with dugong reserve in Palk Bay. यहाँ पे डुगोंग के ऊपर एक बार UPSC के अंदर क्वेश्चन आ चुका है। डुगोंग को सी कॉ भी बोलते हैं, तो सी कॉ के नाम से भी क्वेश्चन आ सकता है, एंजल ऑफ द सी भी बोलते हैं।
अब इसकी कंजर्वेशन इंडिया के लिए बहुत ज़रूरी है, है ना। तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने बोला कि हम कंजर्वेशन रिजर्व बनाएंगे गल्फ ऑफ मन्नार पाक बे के, जो इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ठीक है जी। तो यहाँ पे इसका वेलकम किया है बहुत से बायोलॉजिस्ट ने कि भाई एक अच्छा स्टेप है, हमें इसको कंजर्व करना चाहिए। अब यहाँ पे इसकी अगर देखें तो थ्रू आउट द वर्ल्ड, ठीक है, तो यहाँ पे हमें ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो डुगोंग का नंबर बहुत ज़्यादा मिलता है। उसके अलावा अगर हम देखें अरब गल्फ के अंदर तो 73 है, इंडिया के 250 के अराउंड यहाँ पे इसका नंबर हमें देखने को मिलता है। इंडिया की अगर बात करूँ तो हमें देखने को मिलता है Gulf of Mannar, Palk Bay, Gulf of Kutch, Andaman Nicobar, इस रीजन के पास हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पे अपेंडिक्स वन है साइट्स की एंड वल्नरेबल अंडर IUCN, ठीक है दोस्तों। मेराइन हर्बीवोर है, this statement is very very important, herbivorous mammal है, इसीलिए इसको सी कॉ बोला जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे इंडिया के अंदर जो एरिया मैंने आपको बता दिया है, तो अगर देखें जो स्पीसीज का अगर नंबर देखें तो स्पीसीज का 13 in Gulf of Mannar and Palk Bay area, तो काफ़ी ज़्यादा इसके इस रीजन के अंदर खास करके नंबर है। शेड्यूल वन के अंदर इट मीन्स के मैक्सिमम प्रोटेक्शन इसको मिलेगी, ठीक है जी। थ्रेट क्या है? थ्रेट दोस्तों जैसे बाकी स्पीसीज को होता है, मतलब कोई अगर पानी के अंदर पाई जाती है क्या होगा, ठीक है, कैप्चर हो सकती है। अब नेट है, है ना, जो फिशिंग नेट होता है उसके अंदर फंस गई, है ना, वो चीज़ हो सकती है, हंटिंग हो सकती है, बोट स्ट्राइक, ठीक है जी, पॉल्यूशन हो गया उसी रीजन के अंदर, ठीक है, ये सारी केमिकल पोल्यूशन, क्लाइमेट चेंज, ये सारे वही रीज़न रहते हैं जो हमने मैक्सिमम स्पीसीज के अंदर बढ़ते हैं। यहाँ पे इंडिया ने जो convention on migratory species CMS, इसको बॉन कन्वेंशन भी बोलते हैं, और ये सिर्फ एक ही है यूएन बेस्ड जो इंटर गवर्नमेंटल अपना ऑर्गेनाइजेशन सीएमएस, जो आपका अगर मैं बोलूँ टेरेस्ट्रियल, मेराइन एंड एवियन तीनों को जो इंटर माइग्रेशन है इसकी, है ना, माइग्रेशन एक ही से, जैसे बहुत सी फिश स्पीसीज हैं, है ना जी भाई, एक रीजन से पानी के थ्रू दूसरे रीजन को माइग्रेट करती है, इन सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए ये कन्वेंशन बनाई। तो इंडिया ने टाइम टू टाइम एमओयू जो नॉन लीगली बाइंडिंग एमओयू इंडिया ने साइन किए हैं, साइबेरियन क्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए, मेराइन टर्टल को, डुगोंग को, रैप्टर को 2016 के अंदर। इसके अलावा अगर मैं बात करूं सेक्रेटरिएट जो है वो यूएन प्रोवाइड करता है इसको, यूएनईपी, ठीक है जी। चलिए ये आपको दो स्टेटमेंट इसके अंदर ध्यान रखनी है जो मैंने अभी बोली, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन की, with the reference to dugong a mammal found in India, which among the following statement is incorrect. ठीक है, यहाँ पे एक करेक्शन कर लो, यहाँ पे करेक्ट कर लो पहले, ठीक है। It is a herbivore marine animal. Second है it is found along the entire coast of India. Third है it is state animal of Andaman Nicobar. Third है it is given legal protection under schedule one of the wild life protection act 1972। One and two, two and three, one three four, two three four. Simple question है क्योंकि इसी टाइप की स्टेटमेंट UPSC के अंदर भी आई है और एक तो वहाँ से स्टेटमेंट मैंने यूज़ भी की है।
134, ठीक है, एंटायर कोस्ट पे नहीं है, कुछ स्पेसिफिक रीजन के है जिसकी हमने बात की है, ठीक है। स्टेट एनिमल है अंडमान निकोबार का, ठीक है, शेड्यूल वन के अंदर है, ठीक है, हर्बीवोरस है, ठीक है, ये स्टेटमेंट इज ऑल्सो करेक्ट, ठीक है जी। तो यहाँ पे इसको करेक्ट कर लेना, आपकी जो पीडीएफ में सही आएगा। थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों उनके लिए जो पहले करना चाहते हैं, उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं। तो यहाँ पे Indian farmers can now trade carbon credit, ठीक है, बिजनेस स्टैंडर्ड के अंदर ये आर्टिकल भी आया था। देखो हमने पास्ट के अंदर अगर डीएनडी की बात करूँ तो हमने क्या पढ़ा, क्योटो के पास पढ़ा हमने कार्बन क्रेडिट सिस्टम, है ना। उसके बाद हमने जो गुजरात के अंदर पार्टिकुलेट मैटर के लिए बनाया गया, उसके बाद perform achieve trade PAT PAT system हमने पढ़ा, है ना, पैट सिस्टम भी हमने पढ़ा। तो ये सारे सिस्टम हमने टाइम टू टाइम पढ़ते रहे हैं, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे क्या है कि जस्ट वन सेकेंड, ठीक है, अब यहाँ पे क्या सिस्टम है कि भाई हमें ये सारे सिस्टम आने चाहिए। वहाँ पे क्या था, परफॉर्म अचीव ट्रेड के अंदर एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट मिलते थे जिसका मैट्रिक टन ऑयल के हिसाब से वैल्यू हम तय करते थे, है ना। यहाँ पे कार्बन क्रेडिट के अंदर क्या है कि यहाँ पे one ton of carbon dioxide और इक्विवेलेंट या कितनी और गैसेज उसके इक्विवेलेंट है जिसकी अमाउंट उतना वो एमिट कर सकती है, ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट डाल सकती है, उसके हिसाब से हम इसकी वैल्यू निकालते हैं। अब यहाँ पे क्या है, जैसे मान लीजिए कोई फार्मर है, फार्मर को बोला गया ठीक है वो स्टबल बर्निंग कर रहा है, स्टबल बर्निंग से पोल्यूशन हो रहा है, है ना, उसको बोला जाता है कि यार तू स्टबल बर्निंग मत कर। एक एग्जांपल से आपको बता रहा हूँ, स्टबल बर्निंग मत कर। तो फार्मर कहता है चलो ठीक है नहीं करता, लेकिन उसकी वजह से उसको बहुत से जो लेबर लगानी पड़ेगी उसको निकालने के लिए, है ना, तो उसके लेबर की कॉस्ट आएगी कुछ, तो वो इसीलिए निकालता नहीं, भी पैसा भी लगता है। दूसरा जो नेक्स्ट सोइंग जो सीज़न है वो बिल्कुल ही पास में होता है, तो उसको लगता है कि यार इतना टाइम भी नहीं है, अगर मैं लेबर लगा के करूँगा तो खर्चा अलग से आएगा, तो इसलिए वो जला देता है। उसको बोलते हैं नहीं मत कर, ठीक है, तो कहता है कि ठीक है, उसकी जगह पे क्या मिलेगा, उसको कार्बन क्रेडिट दे दिया, ठीक है, तुझे कार्बन क्रेडिट ले ले। अब कार्बन क्रेडिट इसको मिल गया। अब बहुत सी कंपनीज हैं जो पोल्यूशन करती हैं, ठीक है, उनको बोला गया कि अपने पोल्यूशन का लेवल कम करो, तो अगर वो मान लीजिए नहीं कर पाती तो उनको कुछ ना कुछ कार्बन क्रेडिट कहीं ना कहीं से लेना पड़ेगा, तो वो ये कार्बन क्रेडिट को बाय करेंगी, तो अल्टीमेटली जो किसान है उसको पैसा मिलेगा। ये सिस्टम हम सेटअप करना जा रहे हैं, हालांकि इसका एग्जैक्ट प्रोसीजर कैसे कैसे काम करेगा उसके बारे में अभी इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो Indian Agriculture Research Institute will join hands with private firm for the first time to build market place for trading in carbon credit for farmer in the country, ठीक है, वही चीज़ है जो अभी कैसे करेगा वो मैंने आपको बता दिया। कार्बन क्रेडिट के बारे में आपको पता है, वन टन मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको। इसके अलावा काम कैसे करेगा हल्का सा न्यूज़पेपर के अंदर है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, जो मैंने आपको एक एग्जाम्पल से बता दिया है। Consider the following state, uh, statement in context to carbon credit system.
It is a tradable permit और certificate that provide the holder of the credit the right to emit one ton of carbon dioxide. Second, the concept of carbon credit emerged during Montreal Protocol. Third है, Indian Agriculture Research Institute aims to build a marketplace for trading in carbon credit for the farmer in, in the country. हालांकि ये स्टेटमेंट जो है ऐसे UPSC नहीं पूछता कि ज़्यादातर को स्टेटमेंट हमें नहीं आती कि भाई ये एम्स कर रहा है कि इसको बिल्ड करने के लिए, तब तक कुछ ना कुछ रिजल्ट निकल आ जाएगा, ठीक है। तो हाँ, ऐसा हो सकता है UPSC बोले कि ये जो आई ए आर आई है जो बहुत ही पिछले बीस सालों से कार्बन क्रेडिट के ऊपर काम कर रहा है, मतलब इंडिया के अंदर एस्टेब्लिश मार्केट है इसकी, या ये बोल सकता है कि जो स्टेबल बर्निंग है उसका मेजर रीजन है कि failure of carbon credit system, लेकिन वो तो अभी हम इसके ऊपर बात कर रहे हैं ना। तो UPSC अपने हिसाब से डालता है स्टेटमेंट, फिर मैंने क्यों डाली? मैंने इसलिए स्टेटमेंट डाली है क्योंकि आपको ये याद रखनी है, ठीक है, कि अगर कार्बन क्रेडिट का सिस्टम जो है फार्मिंग के अंदर तो उसका आई ए आर से कुछ लेना देना है, बस इतना आपने याद रखना है। फर्स्ट स्टेटमेंट देखो, ट्रेडेबल सर्टिफिकेट है, ठीक है जी। Second, concept of carbon credit emerge during Montreal, Montreal नहीं क्योटो है ना, क्योटो प्रोटोकॉल के टाइम के ऊपर ये जो कंसेप्ट था इमर्ज हुआ था, ठीक है जी। तो यहाँ पे अपनी स्टेटमेंट है one and three is the right. Okay, fourth question है उनके लिए जो पहले करना चाहते हैं, बाकी यहाँ पे हम बात करेंगे इसके ऊपर। What is Montreux convention imposed by Turkey? बहुत से न्यूज़पेपर इसके अंदर जो मर्जी हम कटिंग यहाँ पे लगा लें, बहुत से न्यूज़पेपर के अंदर ये आर्टिकल आए हुए हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे बात करते हैं मॉन्ट्रियक्स कन्वेंशन की। मॉन्ट्रियक्स कन्वेंशन दोस्तों बेसिकली अगर हम इस रीजन को देखें, हम्म इस रीजन को देखें तो यहाँ पे हमें ब्लैक सी दिखता है। ब्लैक सी के ऊपर जाओगे तो हमें दिखता है सी ऑफ अजोव, ठीक है जी। जो Black Sea Sea of Azov है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमें दिखती है कर्च स्ट्रेट ब्लैक सी से, उसके बाद सी ऑफ मरमरा के अंदर यहाँ पे हमें दिखती है बॉस्फोरस स्ट्रेट। उसके बाद अगर मैंने सी ऑफ मरमरा से एजियन सी इधर आना है तो डार्डनल हमें स्ट्रेट दिखती है, तो मेडिटेरेनियन सी आ जाता है। उसके बाद अगर यहाँ से बाहर निकलना है तो स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर आती है। ये तो आपको याद रखनी है। अब यहाँ पे हमने पास्ट में पढ़ा कि जो रशिया है वो ब्लैक सी के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस है, क्योंकि उसको वार्म पोर्ट यहाँ पे मिलते हैं, इसलिए जो अगर आप देखोगे यूक्रेन वाला क्राइसिस और उसके बहुत से ओरिजिन थे, लेकिन अभी वो हमने डिस्कस ऑलरेडी किया है, लेकिन यहाँ पे इसी कंटेक्स्ट के अंदर बात कर रहा हूँ। तो ये था, ठीक है। अब एक मॉन्ट्रियक्स जो कन्वेंशन होती है उसके अंदर क्या किया जाता है, टर्की को राइट दिया जाता है बॉस्फोरस एंड डार्डनल स्ट्रेट का। तो ब्लैक सी के अंदर क्या जाएगा क्या नहीं जाएगा, है ना, उसके कंटेक्स्ट के अंदर टर्की के पास पावर आ गई, ठीक है जी। इसके अंदर ये लिखा गया कि ड्यूरिंग पीस टाइम यहाँ पे वारशिप जो है अंदर बाहर आ सकते हैं, लेकिन ड्यूरिंग वॉर टाइम अगर टर्की को लगता है भाई मुझे भी खतरा है, तो यहाँ पे टर्की उसको प्रोहिबिट कर सकता है, ठीक है जी। ये होगी बात। अब क्योंकि रशिया ने वहाँ पे यूक्रेन के ऊपर हमला किया, तो यहाँ पे इन्होंने जो मॉन्ट्रियक्स कन्वेंशन है इसको जो लागू कर दिया। अब इसके कंटेक्स्ट के अंदर ये कहा गया कि ये जो रशिया क्या बिल्कुल यहाँ पे वारशिप का आना जाना बंद कर देगा। हालांकि उन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि भाई बहुत जो दूसरे यहाँ अनरजिस्टर्ड है उनको ना पास किया जाए, तो रशिया ने बोला कि ठीक है कि आपने एक न्यूट्रल रह के अगर आप फैसला लोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन उठ गया कि टर्की क्या इसको पूरा बंद कर सकता है, तो यहाँ पे आंसर है नहीं। यहाँ पे एक आर्टिकल 19 है। आर्टिकल 19 क्या बोलता है? आर्टिकल 19 ये बोलता है कि जो वारशिप रजिस्टर्ड है, जैसे मान लीजिए जो रशिया का वारशिप है वो मेडिटेरेनियन सी के अंदर यहाँ पे एक वॉरशिप है, ठीक है। अब ये रजिस्टर्ड था वॉरशिप ब्लैक सी के लिए, तो ब्लैक सी के लिए रजिस्टर्ड था, लेकिन घूम कहाँ रहा है? मेडिटेरेनियन के अंदर। तो क्योंकि उसके लिए रजिस्टर है तो वो यहाँ से पास कर सकता है, टर्की उसको नहीं रोक सकता। दूसरा, अगर ब्लैक सी के अंदर वॉरशिप है जो मेडिटेरेनियन सी के लिए रजिस्टर्ड था तो ब्लैक सी के अंदर है, तो वो भी यहाँ से पास कर सकता है। तो इसीलिए बोला है कंप्लीट यहाँ पे टर्की उसको बैन नहीं कर सकता, ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पे आगे देख लेते हैं और कुछ नहीं। और ये कौन कौन सी कंट्री ने साइन किया है इसके अंदर, बाकी जो कंट्री है इस रीजन के अंदर वो आपने देख लेनी है, ठीक है जी। इसके अलावा हम्म ठीक है दोस्तों, ये चीज़ें हैं जो मैंने आपको आर्टिकल 19 भी बता दिया। अब यहाँ पे बात करते हैं, which among the following is or are considered as the only passage through which the Black Sea port can be access the Mediterranean? Bosphorus Strait, Dardanelles Strait, Kerch Strait, Strait of Gibraltar. 1 and 2, 2, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 1, 3, 4. यहाँ पे दिस क्वेश्चन इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। हमने हालांकि यूक्रेन के ऊपर बहुत से क्वेश्चन भी किए है ना, ब्लैक सी को कौन कौन सी कंट्री लगती है, ये सारे क्वेश्चन हमने डिस्कस ऑलरेडी कर लिए। कर्च स्टेट के ऊपर भी क्वेश्चन हमने किया है। तो यहाँ पे एक अलग टाइप का क्वेश्चन है जो आपको पैसेज भी याद रखना है। क्यों? क्योंकि भाई अगर मान लीजिए आपको UPSC पूछती है, आपने यहाँ से एंटर किया अटलांटिक ओशियन से, तो आपने यहाँ पे जी सी ऑफ अजोव के अंदर पहुँचना है, तो आपको क्या किस किस एरिया से पास करोगे, तो आपको ये एक पता होना चाहिए, ठीक है जी। अब यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, ब्लैक सी पोर्ट जो है है ना, वो मेडिटेरेनियन के अंदर कैसे जाओगे, तो यहाँ पे कैसे एक्सेस करोगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको एक बॉस्फोरस स्ट्रेट पास करनी पड़ेगी, एक डार्डनल, ठीक है, जिसको टर्किश स्ट्रेट भी बोला जाता है, दोनों को ये दो पास करनी पड़ेगी। जिब्राल्टर का कोई लेना देना नहीं, आप मेडिटेरेनियन में पहुंच गए। इधर जो है कर्च का भी लेना देना नहीं, क्योंकि ये उधर अपना सी ऑफ अजोव के अंदर जाती है। तो यहाँ पे अपना आंसर आएगा वन एंड टू, ठीक है। हो सकता है आप आपको पता हो, है ना, आपने को पता है कौन कौन से एरिया की कहाँ लगती है, लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा सा इंटरप्रेट करना आपने अच्छे से वहाँ पे एग्जाम में, ताकि गलती ना हो। Question number five, simple question UPSC के कंटेक्स्ट के अंदर यहाँ पे बात करते हैं। End plastic pollution towards internationally legally binding instrument. हमने प्लास्टिक पोल्यूशन के अंदर रिसेंटली 2022 के भी रूल्स पढ़े। प्लास्टिक पोल्यूशन एक इंपॉर्टेंट कंसर्न है, वहाँ पे हमने क्या पढ़ा था, माइक्रो प्लास्टिक पढ़ी थी, माइक्रो बीड पढ़ी थी, मल्टी लेयर प्लास्टिक पढ़ा था, है ना। 2016 के रूल पढ़े थे, 2018 के अंदर अमेंडमेंट हुई वो पढ़े थे, 2022 के रूल्स पढ़े, ठीक है, कैटेगराइजेशन ऑफ प्लास्टिक वो सारा हमने पढ़ लिया।
अब यहाँ पे जो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट असेंबली है, ठीक है, अब इसका फिफ्थ जो हुई रिसेंटली नैरोबी केन्या के अंदर, तो वहाँ पे उन्होंने बोला कि नहीं, हमें एक ऐसा फ्रेमवर्क तैयार करना पड़ेगा जिससे प्लास्टिक जो है लीगली बाइंडिंग हम इसको एंड करेंगे। तो यहाँ पे एक, एक जो इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएटिंग कमेटी भी बिठाई गई और यहाँ पे बोला गया कि जो 2022 में काम शुरू होगा और ड्राफ्ट करेगी legally binding agreement by end of 2024। ठीक है जी, ये आपको ध्यान रखना है। तो again United Nation Environment Assembly क्या है, गवर्निंग बॉडी है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के लिए, और ये बॉडी जो है जो बिगेस्ट अगर हम बोले है ना, एक ही हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी है एनवायरनमेंट के ऊपर। ठीक है दोस्तों, वर्ल्ड की, ये आपको ध्यान रखना है। हाँ, क्वेश्चन देखिए, सिंपल क्वेश्चन है, अब तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। End plastic pollution towards internationally legally binding instrument recently endorsed by countries, it was initiated by United Nation Environment Assembly. Simple question है, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं। सिक्स्थ क्वेश्चन है जिनके लिए जो पहले करना चाहते हैं, बाकी के यहाँ पे स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट। हमने दोस्तों पास्ट के अंदर बहुत सी चीज़ें की, यहाँ पे वन स्टॉप सेंटर के बारे में बात की है ना। अगर मैं आपको बताऊं कि बहुत सी जो वुमेन है उनके ऊपर वायलेंस होता है, है ना, इंटीमेट वायलेंस होता है, अलग अलग टाइप के वायलेंस होते हैं, वो कितना रजिस्टर करवाते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास डेटा है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, ये बोलता है one in three married women जो एक्सपीरियंस करती हैं, ठीक है, क्या एक्सपीरियंस करती हैं, intimate partner violence. However nine in ten women, ठीक है, नेवर सॉट हेल्प, कोई आ, मतलब दस में से नौ जो है वो हेल्प लेने की कोशिश नहीं करती। तो ऐसे वायलेंस की वजह से जो वुमेन की जो इम्पैक्ट उनकी लाइफ के ऊपर पड़ता है, उसको हमने ठीक करने के लिए गवर्नमेंट ने बनाए one stop centre. One stop centre के अंदर क्या किया, यहाँ पे निर्भय फंड, ठीक है, निर्भय फंड की बात करते हुए निर्भय फंड 2013 के अंदर बना, ठीक है जी, नॉन लैप्सेबल फंड है कि बहुत सी जो अगर मैं बात करूँ कि वुमेन के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है उनकी लाइफ के ऊपर, तो उनको हेल्प करने के लिए फंड बनाया गया। एडमिनिस्टर करता है department of economic affair ministry of finance के अंदर, और expenditure ministry of women child development ministry, ठीक है, ये पैसा देते हैं स्टेट को और आगे वो पैसा मूव करता है। रिसेंटली हमने पढ़ा था जब दिल्ली ने भी डिमांड की थी पैसे की। इंपॉर्टेंट स्कीम है जो मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन के अंदर one stop child one stop centre है, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ वुमेन हेल्पलाइन है, महिला पुलिस है, है ना, इसके अलावा मिनिस्ट्री होम अफेयर और बहुत सी, अगर आप इनकी वेबसाइट के ऊपर जाओ बहुत सी स्कीम्स हैं जिनको पैसा देती है निर्भय फंड देता है, ठीक है जी। अब वन स्टॉप सेंटर भी बनाया गया, वन स्टॉप सेंटर के अंदर भी पैसा निर्भय फंड से आया। यहाँ पे क्या बोला गया, ऑल वुमेन इंक्लूडिंग जो 18 साल से छोटे हैं उनको जो अफेक्टेड है वायलेंस से उनकी हेल्प की जाएगी। 18 साल से छोटे जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट आ गया उनके लिए, पॉक्सो आ गया है ना, उसके उसको भी इसके साथ जो मतलब सेम पेज के ऊपर लेके आए, ठीक है। और ये अलग अलग services, emergency services, rescue services, medical assistant अलग अलग प्रोवाइड करेगा। अब यहाँ पे जो वन स्टॉप सेंटर के अंदर काम करते हैं उनके लिए उनको ट्रेनिंग जो दी जाएगी वो दी जाएगी स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट के अंदर, training supervision in psychological and mental health care, ठीक है जी। स्टाफ काउंसलर है जो वन स्टॉप सेंटर के अंदर।
तो अब आपको ध्यान रखना है, पहले Nirbhaya fund, one stop centre, उसके बाद स्त्री मनोरक्षा। तो यहाँ पे आप अगर बात करें निर्भया फंड, उसके बाद वन स्टॉप सेंटर, उसके बाद स्त्री मनोरक्षा प्रोजेक्ट। तो ऐसे आपने लाइन टू लाइन याद करना है, ठीक है, एक क्रोनोलॉजी के अंदर, ताकि आपको एग्जाम में कोई यहाँ पे कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है जी। चलिए फिर इसी खुशी में दोस्तों सिंपल क्वेश्चन है, consider the following statement. One stop centre aims to support all women including girls below 18 year of age affected by violence. Second है Stri Manoraksha project aims to provide training and supervision in psychological and mental health care for staff and counsellor of all one stop centre across country. Third है both one stop centre and Stri Manoraksha project are under ministry of health and family welfare. One and two, two and three, three all of the. अब आपके लिए कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं है, one and two is the right answer. यहाँ पे बेसिकली क्या किया गया है इस क्वेश्चन के अंदर, क्योंकि हमने वन स्टॉप सेंटर पहले भी पढ़ा है तो उसकी एक स्टेटमेंट उठाएगी ताकि आप एक लिंक कर पाओ और आपकी रिवीजन हो, है ना, क्योंकि मार्क्स तो हमने एग्जाम में लेने, यहाँ पे तो कोई फ़ायदा नहीं है, है ना। यहाँ पे हमने गलतियों से सीखना है और हमें कोशिश करनी है कि हम रिवाइज़ कर पाएँ उन चीज़ों को। इसीलिए मैं पास्ट में जो क्वेश्चन किए होते हैं एक आधी स्टेटमेंट उनमें से ले आता हूँ, अगर उसके रिलेटेड जो अब कुछ न्यूज़ में चल रहा हो। So this is all, so मिलते हैं next time, thank you very much.